नमश्कार, शराब घोटाला, पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुना होगा, दो साल से बीजेपी की सारी एजेंसी कई रेड मार चुकी हैं, कई लोगों को गिरफ़तार कर चुकी हैं, लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेरफेर कहीं नहीं मिला, कहीं से एक भी प कई हुआ है तो इतने करोड़ों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई यह है कि किसी तरह का कोई भ्रिष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा खुले आम गुंडागर्दी चल रही है किसों को भी पकड़ के जेल में डाल दो अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है मेरी सबसे बड़ी संपत्ती मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है जूटे आरोप लगाके फरजी समन भेजके यह मुझे बदनाम करना चाहते हैं मेरी इमानदारी पे चोट करना चाहते हैं इन्होंने मुझे समन भेजे हैं मेरे वकीलों ने मुझे बताया कि यह समन्द गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है यह मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजा है मैंने बताया है कि उनके समन्द कैसे गैर कानूनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया इसका मतलब उनके पास मे पूरा सहयोग करूंगा कि बीजेपी का मकसद जाच करना तो ही नहीं इनका मकसद तो लोगसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है ठीक लोगसभा चुनाव के पहले उन्होंने मुझे समझ भेजाए क्यूं इस जाच को चलते दो साल हो गए अभी ठीक लोगसभ चुनाव के पहले मुझे क्यूं बुला जा रहा है पहले क्यूं नहीं बुलाया मैं नो इतरwo में गया था उनके सारे जवाब भी दिये बलकि खुले आम ED और CBI का इस्तिमाल करके दूसरी पार्टियों के निताओं को तोड़के BJP में शामिल करवाने के काम किया जा रहा है। एक नि, दो नि, कितने उधारन हैं जहां किसी पार्टि के निता के खिलाफ EDI, CBI के मामले चल रहे थे या उन पर गंभीर आरोप लगे हुए थे जैसी वो निता BJP में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए तो जो इनकी पार्टि जॉइन कर लेता है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें